ये पहली बार हुआ है कि एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर को केंद्र सरकार द्वारा गिरफतार किया गया है ये भारत के लोकतंत्र के इतिहास में पहली बार हुआ है कि लोकसभा की चुनाव की घोशना के बाद एक नैशनल पार्टी के नैशनल कन्वीनर को गिरफतार किया गया है ये बिलकुल साफ है कि अर्विंद केजरिवाल जी की गिरफतारी भारतिय जंता पार्टी की एक राजनेतिक साज़िश है एडी का उप्योग करके एक विपक्षी दल के राश्ट्रियन नेता को गिरफतार करना एक ऐसे केस में जिसमें दो साल की इन्वेस्टिगेशन के बाद भी एक रुपे की भी रिकवरी आफ प्रोसीड्स आफ क्राइम नहीं हुई है एक ऐसे केस में गिरफतार करना जहां पर आज तक एडी कोट्स के सामने कोई भी सुबूत नहीं रख पाई है सिर्फ और सिर्फ ये दिखाता है कि ये भारतिय जनता पार्टी का डर है ये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी का डर है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को भारतिय जनता पार्टी को ये लगता है कि अगर देश में कोई एक नेता है जो उने चैलेंज कर सकता है तो उस नेता का नाम अरविंद केजरीवाल है इसलिए भारतिय जनता पार्टी और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी हर संभव कोशिश कर रहे हैं कि वो अरविंद केजरीवाल को कुचल दें आम आदमी पार्टी को कुचल दें तभी एक के बाद एक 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 आम आदमी पार्टी के एक एक नेता को गिरफतार किया जा रहा है आज आमादमी पार्टी के नमबर वन, नमबर टू, नमबर थरी, नमबर फोर, नमबर फाइव के सारे नेताओं को जूटे आरोपों पर भारतिय जनता पार्टी शासित के इंदर सरकार और उनके पुलिटिकल हत्यार, इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट ने गिरफ्तार कर लिया है लेकिन मैं भारतिय जनता पार्टी को ये बताना चाहती हूँ कि अर्विंद केजरीवाल सिर्फ एक मुख्य मंत्री नहीं है अर्विंद केजरीवाल सिर्फ एक नेता नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक विचार है अर्विंद केजरीवाल एक प्रेरना है अर्विंद केजरीवाल वो आदमी है जो अपनी I.R.S. की नौकरी छोड़कर इंकम टैक्स की नौकरी छोड़कर दिल्ली की सडकों पर उतरा था इस देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए और आज अगर आपने चुनाव से जस्ट पहले अर्विंद केजरीवाल को गिरफतार किया है उनको कैमपेन में जाने से रोकने के लिए गिरफतार किया है तो मैं भारतिय जनता पार्टी को बता दू कि आप एक अर्विंद केजरीवाल को गिरफतार कर सकते हैं लेकिन हजारों अर्विंद केजरीवाल दिल्ली की सडकों पर और देश की सडकों पर उतरेंगे इस देश के लोकतंतर को बचाने के लिए आज भारतिया जंता पार्टी ने लोकतंतर को खदम करने का कोई प्रयास नहीं छोड़ा हम देख रहे हैं कि किस तरह से एक के बाद 1 एक के बाद 1 सभी विपक्षी दलों पे और सभी वेपक्षी नेताओं पे हमले हो रहे हैं अगर वो भारतिय जंता पार्टी में चले जाते हैं तो उनके खिलाफ केस बंद हो जाते हैं अगर वो भारतिय जंता पार्टी में जाने से मना कर देते हैं तो उन्हों उठा के जेल में फैक दिया जाता है दूसरी तरफ हमने देखा है कि किस तरह से कमपनियों को E.D. और C.B.I. के माध्यम से डरा के धमका के उन पे केस करके उन से इलेक्टोरल बॉंड्स के माध्यम से हजारों करोड की उगाही करी है भारतिय जम्ता पार्टी में एक तरफ हमन सोरेन की गिरफतारी होती है दूसरी तरफ कॉंग्रिस पार्टी का बैंक अकाउंट फ्रीज होता है ये आने वाले लोकसभा चुनाव को आने वाले पूरे देश में होने वाले चुनाव को अफेक्ट करने का तरीका है विपक्ष को खतम करने का तरीका है ये है आप सारे विपक्षी नेताओं को जेल में डाल दोगे आप सारी पार्टियों के बैंक अकाउंट फ्रीज कर दोगे तो कोई भी चुनाव कैसे लड़ेगा लेकिन मैं भारतिय जंता पार्टी को ये बता दूं कि जो आप ये विपक्ष के खिलाफ जो आमादमी पार्टी के खिलाफ जो अर्विंद केजरीवार के खिलाफ साजश कर रही है इसका जवाब दिल्ली आपको देगी इसका जवाब पंजाब आपको देगा इसका जवाब पूरा देश आपको देगा आज एक और चिंता भी है हमारी देश में पहली बार चीफ मिनिस्टर जिन के पास Z plus security है Z plus security cover है उनको arrest किया गया है अब अर्विन केजरिवाल दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल जी की security के लिए कौन जिम्मेदार है आज वो ED के office के अंदर है उस office के अंदर कौन जा रहा है क्या लेके जा रहा है इसके लिए कौन जि काटी की भी है ये एक बहुत बड़ी चिंता देश की भी है कि क्या केंद्र सरकार ED की custody में अर्विन केजरिवाल को परियाप security दे रही है कि नहीं दे रही है ये केंद्र सरकार का अपना assessment है कि वो Z plus security की आवश्यक्ता रखते हैं और एक Z plus security की आवश्यक्ता रखने वाले एक sitting chief minister को custody में रखते हुए ED ने उनका क्या security का arrangement किया है इस बात को केंद्र सरकार को देश के सामने रखना होगा कि अर्वंद केजरीवार जी एक Z plus security के protecting अर्वंद केजरीवार जी इस अदेश की इतिहांस में पहली बार arrest हुए sitting chief minister है हेमन सोरेंग जी की भी जब गिरफतारी हुई थी उन्होंने गिरफतारी से पहले इस्तीफा दे दिया था तो आज ये बहुत बड़ा सवाल है कि एक sitting chief minister को जो security मिलनी चाहिए क्या उनको ED की custody में मिल रही है कौन उस ED के office में अंदर जा रहा है जिस lock up में अर्विंद केजरीवाल है उस lock up में कौन जा रहा है उनकी क्या checking हो रही है उनके पास क्या material है इस सब के लिए कौन जनमेदार होगा एक कारण है कि एक sitting chief minister को एक सम्मिधानिक पद पे बैठे हुए व्यक्ति को Z plus security दी जाती है क्योंकि उनके लिए कहीं से भी बड़े security के खत्रे हो सकते है लेकिन आज जब एक sitting chief minister को ED की custody में ले लिया जाता है तो उनकी safety और security के लिए कौन जम्मेदार है इसका जवाब केंदर सरकार को देना होगा देखिए हम सुप्रीम कोट से ही उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोट जिसने बार बार कहा है कि लोक तंत्र की हत्या नहीं होनी चाहिए आज वो सुप्रीम कोट ना सिर्फ आम आदमी पार्टी को ना सिर्फ अर्विंद केजरिवाल को बस बलकी इस देश के लोग तंत्र को भी न्याय देगा इस देश के इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि मॉडल कोड अफ कंड़क्ट लगने के बाद चुनाव की घोशना होने के बाद देश में से छे में से एक नैशनल पार्टी के नैशनल कनवीनर को गिरफतार कर लिया गया है ये लोग तंत्र की लेवल प्लेइंग फील्ड का हना नहीं है तो क्या है आपने क्यों गिरफतार किया अर्विन केजरीवाल को चुनाव की घोशना होते ही क्योंकि आप चाते हैं भारतिय जन्ता पार्टी चाती है कि वो चुनाव में कैमपेन ना कर सके कि वो देश भर में जाके इंडिया गटबंदन के लिए कैमपेन ना कर सके तो ये देश के इतिहास में इस देश के लोग तंत्र के इतिहास में पहली बार हुआ है और हम सुप्रीम कोट से उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोट ने जब भी लोकतंत्र की हत्या करने की कोशिश करी है भारतिय जंता पार्टी में चाहे चंडीगर के मेर के चुनाव में चाहे लेक्टोरल बॉंड्स के माध्यम से तो सुप्रीम कोर्ट में सामने आके लोकतंत्र को बचाया है तो हमें उम्मीद करते हैं कि उसी तरह से आज भी सुप्रीम कोट लोक तंत्र की रक्षा करेंगा हम लगातार इंडिया अलाइंस की नेताओं से सबसे टच में हैं उन में से कई लोग अर्विन केज रिवाल जी के परिवार से बात भी कर चुके हैं हमारी भी कई नेताओं से बात हुई है और इंडिया गटबंदन के सभी प्रमुक नेताओं ने फोन पर भी और ट्विटर और मीडिया के माध्यम से भी अर्विन केज रिवाल और आमादमी पार्टी के लिए एक सॉलिडारिटी दिखाई है ये लड़ाई सिर्फ आमादमी पार्टी और अर्विन केजरिवाल की नहीं है आज ये लोकतंतर के लिए लड़ाई है आप मॉडल कोर्ड अफ कंड़क लगने के बाद चुनाव की घोशना होने के बाद विपक्ष के प्रमुक नेता एक राष्ट्रे पार्टी के राष्ट अग्ध्यक्ष को अगर गिरफ्तार कर रहे हैं तो ये चुनाव को प्रभावित करने का अगर तरीका नहीं है तो और क्या है बिल्कुल प्रोटेस्ट होगा लेकिन आज केंद्र सरकार का जो डर है वो दिल्ली की सड़कों पे भी दिख रहा है आज आम आदमी पार्टी के ऑफिस को एक च्छावनी बना दिया गया है आम आदमी पार्टी के ऑफिस के सामने दो से धाई हजार पुलीस वाले खड़े हैं आम आदमी party के office की सड़क के सामने हजारो para military forces वाले खड़े हैं, पूरी दिल्ली से पूरे देश से पुलीस को और para military forces को इकठा किया गया है, क्यूं? क्योंकि भारतिय जनता पार्टी को डर है उनको पता है कि वो अर्विंद केजरीवाल को जेल में डाल के लोकतंत्र की हत्या करने की कोशिश कर रहे हैं और वो पुलीस के माध्यम से पैरा मिलिटरी फोर्सेस के माध्यम से अब दिल्नी के लोगों की और देश की लोगों की आवास को भी बंद करने की कोशिश करें